ये कहानी एक टीनेजर की चुनौतियों और बड़े होने की समस्याओं के बारे में बताती है। हमारे जीवन में कई बार ऐसे परिवर्तन आ जाते हैं कि जीवन हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है और कई बार हम इस जीवन का अंत कर देना चाहते हैं, लेकिन फिर से जब हम चीज़ों को ठीक होते हुए देखते हैं जो हमें फिर से जीवन में खुशी देती है। इस कहानी में लेखिका के साथ इस प्रकार की घटनाएँ घटती है। लेखिका हाई स्कूल में एक नए स्कूल में जाकर बहुत ही दुखी थी। कुछ दिनों बाद उसके घर में आग लग जाती है और उसे लगता है कि उसके जीवन का अंत हो गया है। लेकिन जब उसके स्कूल के साथी, उसके स्कूल के दोस्त उसके प्रति अपना चिंता दिखाते हैं तो जीवन के प्रति उसकी सोच पूरी तरह से बदल जाती है और फिर से वह जीवन में खुश रहना शुरू कर देती है। ये कहानी एक नए हाई स्कूल में शामिल होने के बाद एक लेखिका के अनुभवों से संबंधित है, एक लेखिका के फीलिंग से संबंधित है। उसके जो सभी पुराने दोस्त थे वो अलग स्कूल में चले गए थे और लेखिका एक नए स्कूल में नए स्टूडेंट्स और नए टीचर्स के बीच में खुद को बहुत अलग महसूस करती है। वह अक्सर अपने पुराने स्कूल में अपने पुराने टीचर्स से मिलने जाती है और उसके जो पुराने टीचर्स थे वे उसे प्रोत्साहित करते हैं, उसे इंकरेज करते हैं कि वो अपने नए स्कूल के कंपटीशंस में, नए स्कूल के प्रतियोगिता में भाग ले। वे उसे विश्वास दिलाते हैं कि समय के साथ वो अपने नए स्कूल को भी प्यार करने लगेगी। एक संडे की दोपहर को लेखिका अपने ड्राइंग टेबल पर बैठी हुई अपना होमवर्क कर रही थी। चूँकि वह ठंड का मौसम था और हवा काफ़ी तेज़ था, इसलिए चिमनी में आग जल रही थी। लेखिका की लाल टैबी कैट उसके स्कूल के कुछ पेपर्स के ऊपर बैठी थी। तो यहाँ पर दे रखा है कि लेखिका ने उस बिल्ली को बचाया था जब वह एक छोटी सी बिल्ली की बच्ची थी और तब से वह उसके साथ रह रही है और उन दोनों के बीच में काफ़ी अच्छे संबंध हैं। अचानक लेखिका को कुछ अजीब सी गंध आती है। वह छत के ऊपर यह देखने के लिए जाती है। तब वह देखती है कि छत के एक कोने से धुआँ निकल रहा था और वह धुआँ इतना तेज़ था कि वह जल्द ही पूरे कमरे में फैल जाता है। लेखिका तब पड़ोस के घर में भागती है फायर ब्रिगेड को फ़ोन लगाने के लिए। तब वह देखती है कि उसकी माँ जो थी वह घर के अंदर वापस जा रही थी।
कुछ देर बाद लेखिका की माँ एक छोटे से मेटल बॉक्स के साथ वापस लौटती है, जिसमें इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स थे। लेखिका की माँ एक बार फिर से घर के अंदर जाती है। लेखिका जानती थी कि उसकी माँ उसके पिता की तस्वीरों को लेने के लिए जा रही है, जो कि मर गए थे जब लेखिका यंग थी, जब लेखिका बहुत ही छोटी थी। लेखिका अपनी माँ के पीछे जाने वाली ही थी कि तभी एक फायरमैन उसे पकड़ लेता है और उसे एक कंबल से लपेटकर कार में बिठा देता है। जल्द ही एक फायरमैन लेखिका की माँ के साथ वापस आता है। लेखिका निश्चित होकर अपनी माँ के पास जाती है और उसे गले से लगा लेती है। आग बुझाने में पाँच घंटे लग गए और घर लगभग पूरी तरह से नष्ट हो जाता है। अचानक उसी समय लेखिका को याद आता है कि उसकी बिल्ली उसके साथ नहीं है। वह बहुत ही दुखी हो जाती है और वह सोचती है कि उसका सब कुछ चला गया है। अब उसके पास उसके पुराने स्कूल नहीं है, उसके पुराने दोस्त नहीं हैं, उसके पुराने टीचर्स नहीं हैं, उसका घर नहीं है और अब उसकी बिल्ली भी उसके साथ नहीं है। लेखिका जानना चाहती थी कि उसकी बिल्ली के साथ क्या हुआ, पर फायरमैन बताता है कि अभी घर के अंदर जाना सुरक्षित नहीं है। तो लेखिका और उसकी माँ अपने पहने हुए कपड़ों के साथ और फायरमैन के द्वारा दिए गए कंबल के साथ अपना रात बिताने के लिए दादा दादी के घर चले जाते हैं। लेखिका की माँ उसे स्कूल जाने के लिए मजबूर करती है। लेखिका नहीं जाना चाहती थी क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ही शर्मिंदा थी। उसने अभी भी वही कपड़े पहने हुए थे जो उसने पहले दिन पहना था और उसे अपनी चाची से टेनिस जूते उधार लेने पड़े थे। उसने आग में अपनी किताबें, अपना होमवर्क और अपना बैग खो दिया था। वह बहुत ही दुखी महसूस कर रही थी। लेखिका बहुत ज़्यादा ही दुखी थी और वो इतना दुखी थी कि उसे लग रहा था कि उसका जीवन यहीं पर ख़त्म हो गया है। लेखिका अपने स्कूल के बाद अपने पुराने घर की तरफ जाती है तो वह देखती है कि उसका घर पूरी तरह से जल चुका है और सारी चीज़ें नष्ट हो गई थी। कुछ ही चीज़ें जो उसकी माँ अपने साथ लेकर आई थी, जैसे कुछ फ़ोटोग्राफ्स और कुछ इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स ही बच गए थे। लेखिका अपनी बिल्ली को खोजने की पूरी कोशिश करती है पर वो उसे कहीं नहीं मिलती। आखिरकार वे अपने पुराने घर के पास एक अपार्टमेंट किराए पर लेते हैं। लेखिका उसकी बिल्ली को खोजने की उम्मीद में उसके पुराने घर पर जाती रहती थी। वह अपनी बिल्ली को बहुत याद करती थी और उस समय को याद करती थी जो उन्होंने एक साथ बिताया था। लेखिका को पता चलता है कि उसके स्कूल में सभी लोगों को आग लगने के बारे में पता चल गया है। लोग उसे बहुत ज़्यादा ही अटेंशन दे रहे थे और यह देखकर लेखिका बहुत ज़्यादा ही शर्मिंदा महसूस करती है। अगले दिन लोग उसके आसपास इकट्ठा हो जाते हैं और उसे जल्दी से जिम क्लास में जाने के लिए कहते हैं। जब लेखिका जिम क्लास में पहुंचती है तो वो हैरान हो जाती है। वह देखती है कि स्कूल के सारे स्टेशनरी सामान जैसे कि नोटबुक और कपड़े मेज पर रखे हुए थे और वो सब उसके लिए थे। सभी अजनबी लोग उसे अपना परिचय देते हैं और उसे अपने घरों में भी बुलाते हैं। ये सब लेखिका के दिल को छू जाता है और वह अंत में कुछ नए दोस्त भी बनाती है। एक महीने बाद लेखिका अपने दोस्तों के साथ अपने पुराने घर की साइट पर जाती है, जहां उसका घर फिर से बन रहा था। उसे एहसास होता है कि आग लगने की घटना की वजह से वो अपने आसपास के लोगों के साथ, अपने आसपास की चीज़ों के साथ घुल मिल पाई है। उसे एहसास होता है कि जैसे उसका घर फिर से बन रहा है, ठीक उसी तरह उसका जीवन एक नए सिरे से शुरू हो रहा है। तभी एक महिला लेखिका के पास आती है, उसकी खोई हुई बिल्ली को पकड़े हुए। लेखिका खुशी से उछलती है और बिल्ली को अपनी बाहों में लेती है। तभी उसे मालूम पड़ता है कि उसकी बिल्ली आग से इतनी डर गई थी कि वह एक मील दूर भाग गई थी। हालांकि बिल्ली के कॉलर पर मालिक का फ़ोन नंबर था, लेकिन आग में फ़ोन नष्ट हो गया था, इसलिए महिला उसे कॉल नहीं कर पाई। इस तरह महिला ने उस बिल्ली को अपने साथ रखा था और उसके मालिक का पता लगाने की भी उसने बहुत कोशिश की थी। जब लेखिका अपने दोस्तों के साथ बैठी थी और उसकी बिल्ली उसकी गोद में थी तो उसने महसूस किया कि दुख और नुकसान की सभी भावनाएं ख़त्म होती हुई लग रही थी। लेखिका ने अपने जीवन में ग्रैटिट्यूड महसूस किया। उसके साथ उसके नए दोस्त थे, एक अजनबी औरत की दया थी और उसकी प्यारी बिल्ली की ऊंची घुरघुराने की आवाज़ को उसने महसूस किया। आखिरकार लेखिका और उसकी बिल्ली वापस लौट आए थे और लेखिका ने अपने जीवन में एक नया रास्ता खोज निकाला था।